हेलो एवरीवन, आज है 4 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दो दिग्गज शेयर के बारे में, एक Bajaj Finance और दूसरा है Bajaj Finserv. काफी बड़े फाइनेंस सेक्टर से जुड़ा हुआ दिग्गज शेयर है ये और एनबीएफसी सेक्टर का बादशाह माना जाता है ये दोनों शेयर। आज इन दोनों शेयर में एक गिरावट देखने को मिली, लेकिन पिछले कुछ दिनों से एक बहुत बड़ी रैली भी हम यहाँ पर देख चुके हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर Bajaj Finance में और Bajaj Finserv में क्या करना चाहिए, खरीदारी करना सही रहेगा कि नहीं, उसके बारे में हम इस वीडियो में जरूर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि Bajaj Finance अभी 2313 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। आज 4% की एक बहुत बड़ी है हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है। पिछले एक महीने की हम बात करें तो पिछले एक महीने में इसके शेयर में 11% का ग्रोथ भी हमें देखने को मिला है। आप देख सकते हैं कि शेयर 1830 रुपए तक टूट गया था। उसके बाद एक बहुत बड़ी रैली आई और शेयर 2413 रुपए पर गया। देखिए, जब शेयर में इतनी बड़ी रैली चल रही थी तब मैंने कहा था कि बहुत जल्दी अगर आप चाहे तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। हालांकि 2-3 दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था, मैंने कहा था कि आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, क्योंकि होगा क्या कि जब शेयर इतना बड़ा दौड़ जाता है ना तो लोग प्रॉफिट बुकिंग करना शुरू कर देते हैं और शेयर में बाद में हमें गिरावट देखने को मिल जाती है। तो वही हुआ है, एक बड़ी रैली आई और आज प्रॉफिट बुकिंग ही यहाँ पर देखने को मिला है। सिर्फ Bajaj Finance में नहीं, Bajaj Finserv में भी बहुत बड़ी रैली, इसी तरीके का पैटर्न बनता हुआ देखने को मिला। प्रॉफिट बुकिंग लोग कर रहे हैं और शेयर में गिरावट यहाँ पर जरूर आई है। पिछले एक साल की हम बात करेंगे तो एक साल में 34% की गिरावट है। 4880 रुपए के लेवल से टूटता हुआ शेयर नीचे आया है। इससे पहले भी आप कह सकते हैं कि वही हुआ है, 2200 रुपए के ऊपर शेयर था, तेजी आई 2500 पर गया, प्रॉफिट बुकिंग शुरू हुई, शेयर में गिरावट आई, फिर तेजी आई, फिर गिरावट आई, फिर तेजी। अब एक बहुत बड़ी रैली की यहाँ पर जरूर देखने को हमें मिल चुकी है। पिछले 3 साल की हम बात करेंगे तो 3 साल में Bajaj Finance में 70% का ग्रोथ है। 1335 रुपए के ऊपर शेयर था, तेजी आई, गिरावट आई, तेजी आई, गिरावट आई, तेजी आई और एक बहुत बड़ी गिरावट आई है। 10 साल की अगर हम बात करें तो 10 साल में Bajaj Finance का जो ग्राफ है वो कुछ इस तरीके से है कि 4924% का ग्रोथ है। और देखिए बहुत बड़ी रैली आई है, बहुत बड़ी। आप खुद देखिए 2014 2013 तो ये शेयर 120 130 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन उसके बाद जो रैली आई है कि 6 साल में 120 रुपए 130 रुपए का शेयर 4800 रुपए तक चला जाता है। एक बहुत बड़ी रैली। अब बहुत बड़ी गिरावट भी आई है, लेकिन उम्मीद है कि शेयर वापस बाउंस बैक कर लेगा। लार्ज कैप स्टॉक के 1,40,000 करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है। एनएसई में अगर हम देखना चाहें तो 1 करोड़ मतलब 1.5 करोड़ से भी ज्यादा का इसका हमें वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहा है।
शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर अपनी होल्डिंग जरूर बढ़ा रहे हैं, 56.20% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, एफआई के पास 21.16% की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास 8.08% की होल्डिंग है, इंश्योरेंस कंपनी के पास 1.77% की होल्डिंग है, नॉन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर के पास 11.75% की होल्डिंग है। Bajaj Finserv यहाँ पर सबसे बड़े प्रमोटर है जिनके पास 52.82% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। एक भी शेयर गिरवी नहीं है। 49 म्यूचुअल फंड स्कीम ने अपना पैसा लगाया है, 842 FIs भी यहाँ पर इन्वेस्टेड है। हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर की बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर है जिनके पास 4.51% की होल्डिंग है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग 8.58% की देखने को मिल रही है। 500% का ये डिविडेंड भी पे कर रहा है, मतलब पर शेयर अगर हम देखें तो 10 रुपए इन्होंने एज अ डिविडेंड पे किए है और वो भी इसी साल मार्च महीने में इतना बड़ा डिविडेंड पे किया है। Bajaj Finance के बारे में अगर हम देखें तो टेक्निकल रेटिंग अभी भी थोड़ी बहुत अच्छी इनकी जरूर दिखाई दे रही है। PE 28.51 है, इंडस्ट्री PE 23.87 है, बुक वैल्यू 404 है, प्राइस टू बुक वैल्यू 5.73 है, EPS 81 के आसपास देखने को मिल रहा है और डिलीवरी तकरीबन 19 के आसपास हमें देखने को मिल रही है। According to Money Control user 28% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, जबकि 69% लोग कह रहे हैं कि भैया बेच लो, प्रॉफिट बुकिंग कर लो। 3% लोग होल्ड करने की यहाँ पर बात कर रहे हैं। अगर हम यहाँ पर देखने की कोशिश करें तो इनके मार्च क्वार्टर के जो नतीजे आए थे वो बहुत अच्छे नहीं थे। मुश्किल से 950 करोड़ के आसपास के इन्होंने प्रॉफिट बुकिंग किया था, जबकि इससे पहले जो कंपनी है वो 1600 करोड़ तक का मुनाफा कमा चुकी है। इससे पहले 1500 करोड़, इससे पहले 1200 करोड़, इससे पहले 1175 करोड़। तो आप खुद देखिए कि पहले क्वार्टर दर क्वार्टर ग्रोथ था, इस बार क्वार्टर में गिरावट आई है। आप खुद सोचिए जब मार्च क्वार्टर में ये हालत है तो जून क्वार्टर के नतीजे इससे भी बुरे आ सकते हैं। यहाँ पर हम अगर बात करें तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर ने होल्डिंग बढ़ाई है, 55.17% की जो होल्डिंग थी आज वो 56.20% तक पहुंच चुकी है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। FIs ने भी होल्डिंग बढ़ाई है, 20.67% की होल्डिंग 21.16% के आसपास है। म्यूचुअल फंड ने भी बहुत बड़ी होल्डिंग बढ़ाई है, 7.17% की होल्डिंग 8.08% पहुंच चुकी है। इंश्योरेंस कंपनी ने भी होल्डिंग बढ़ाई है, 0.79% की होल्डिंग 1.77% है। मतलब हर कोई खरीदारी कर रहा है, चाहे वो प्रमोटर हो, चाहे वो FIs हो, चाहे वो इंश्योरेंस कंपनी हो, चाहे वो म्यूचुअल फंड हो। तो बढ़िया क्वांटिटी का शेयर है, लेकिन कोविड-19 के चलते शॉर्ट टर्म गिरावट यहाँ पर जरूर देखने को मिली है। अभी भी मैं Bajaj Finance में बाइंग की एडवाइस नहीं दूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि शेयर अभी 2200 रुपए के लेवल तक जा सकता है। 2200 रुपए के लेवल तक Bajaj Finance का शेयर जा सकता है, ऐसा मुझे लगता है। Bajaj Finserv की अगर हम बात करें तो 5136 रुपए के ऊपर ये शेयर अभी ट्रेड कर रहा है। आज भी गिरावट देखने को जरूर मिली है, 19 से 20 लाख के आसपास का इसका वॉल्यूम ट्रेड आज देखने को मिला है। टेक्निकल रेटिंग इसकी भी काफी अच्छी दिखाई दे रही है, PE 122 का है, काफी हाई PE के ऊपर ट्रेड कर रहा है शेयर, जबकि इंडस्ट्री PE 23 के आसपास है, बुक वैल्यू 240 है, प्राइस बुक वैल्यू 21 के आसपास है, बहुत ज्यादा है ये। EPS 41 के आसपास देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो 8% ही लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि भैया खरीदारी कर लो, 91% लोग कह रहे हैं कि प्रॉफिट बुकिंग कर लो, 91% लोग यहाँ पर यही सलाह दे रहे हैं। Bajaj Finance की अगर हम बात करें तो इस बार इनके जो प्रॉफिट है वो बहुत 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 कम हुआ है। 540 करोड़ से भी कम का इन्होंने मुनाफा कमाया है, जबकि इससे पहले कंपनी ने 2000 करोड़ का मुनाफा कमाया था। दिसंबर में 2000 करोड़ के आसपास मुनाफा कमाया था, सितंबर में 1500 करोड़ के आसपास का मुनाफा था जून में, और 1500 करोड़ के आसपास का मुनाफा था मार्च में। तो इस बार बहुत कम है, ये बहुत कम इनका प्रॉफिट है, तो डेफिनेटली एक बैड इम्पैक्ट ये जरूर पड़ेगा इनके ऊपर। यहाँ पर हम अगर बात करें तो प्रमोटर यहाँ पर भी खरीदारी कर रहे हैं, जो पहले 58.35% की होल्डिंग थी, आज वो 60.50% की होल्डिंग है। प्रमोटर के द्वारा एक भी शेयर गिरवी नहीं है। FIs के बाद तो 7.45 से 7.85% की जो पहले होल्डिंग थी, आज वो 8.75% तक पहुंच चुकी है। इंश्योरेंस कंपनी ने हालांकि बिकवाली की है, 2.40% की जो होल्डिंग थी आज वो 1.64% तक पहुंच चुकी है। म्यूचुअल फंड ने खरीदारी की है, 3.97% की होल्डिंग 4.09% है। तो इंश्योरेंस कंपनी को छोड़कर प्रमोटर, FIs और म्यूचुअल फंड सब ने अपनी होल्डिंग यहाँ पर इंक्रीज की है। Bajaj Finserv को मैं अभी भी खरीदारी करने की सलाह नहीं दूंगा और मुझे लगता है कि शेयर अभी भी 5000 रुपए का लेवल तोड़ के नीचे जा सकता है, क्योंकि एक बहुत बड़ी रैली हमें देखने को मिल चुकी है Bajaj Finance में पिछले एक महीने की अगर हम बात करें, सॉरी Bajaj Finserv में, तो एक महीने में आप खुद देखिए कि शेयर 4000 रुपए के ऊपर ट्रेड कर रहा था। एक बहुत बड़ी रैली आई, 5300 रुपए तक शेयर चला गया। अब मुनाफा वसूली चल रही है, अब लोग बेचकर अपना प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं और मुझे लगता है कि ये शेयर अभी 5000 रुपए से भी नीचे जा सकता है। तो अगर आप शॉर्ट टर्म के निवेशक हो, चाहे Bajaj Finance खरीदा हो या फिर चाहे Bajaj Finserv खरीदा हो, Bajaj Finance के ऊपर तो मैंने 2 दिन पहले ही वीडियो बनाया था जब तेजी आई थी। तो Bajaj Finance Bajaj Finserv में दोनों में मैं यही कहूँगा, शॉर्ट टर्म के निवेशक हो तो बेच के निकल सकते हो। 2200 रुपये से भी नीचे ये शेयर जा सकता है शॉर्ट टर्म में, वहां पर अगर आप चाहे तो दोबारा खरीदारी कर सकते हो। अगर आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हो, ठीक है, तो आप चाहे तो होल्ड कर सकते हो और गिरावट में और क्वांटिटी खरीद सकते हो। ये दो स्ट्रेटजी में से आपको जो स्ट्रेटजी सही लगे उसका आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो। मैं यही कहूँगा लॉन्ग टर्म में दोनों ही शेयर काफ़ी शानदार है। Bajaj Finance अगर आप कम से कम इसमें 7 या 8 महीने का प्लान लेके चलेंगे तो आराम से ये शेयर आपको 3000 रुपए के आसपास ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। Bajaj Finserv भी अगर आप कुछ वक्त का प्लान लेके चलेंगे तो शॉर्ट टर्म में जरूर शेयर 5000 रुपए से नीचे जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में 5500 से 6000 रुपए के आसपास ये शेयर आपको ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। तो दो स्ट्रेटेजी यहाँ पर है, प्रॉफिट बुकिंग करके अगर आप निकल जाते हो और मानो कि शेयर वापस ऊपर आया है, मतलब नीचे गया ही नहीं और वहीं से बाउंस बैक कर ले, तो वहां पर आपका लॉस भी हो सकता है। तो मैं यही कहूंगा कि गिरावट आने की संभावना जरूर है, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हो, आपने कम से कम मन बना के रखा है कि आप यहाँ पर एक साल तक तो निवेशित रहोगे ही रहोगे, तो हर गिरावट में अगर आप चाहें तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। Bajaj Finance और Bajaj Finserv में दोनों में मेरी एक ही कमेंट्री रहेगी। हर गिरावट में आप यहाँ पर क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, हर डिप्स में आप यहाँ पर अपनी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, लेकिन फ्रेश बाइंग अभी के लिए मैं मना करूंगा। खरीदारी जिन्होंने की है ये उनके लिए सलाह है कि हर डिप्स में खरीदारी करें, और जिन्होंने खरीदारी नहीं की है उनको मैं कहूंगा कि Bajaj Finance आप 2200 का लेवल एक बार क्रॉस होने दो, उसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ पर खरीदारी कर सकते हैं। और Bajaj Finserv उसी तरीके से 5000 रुपये का लेवल मुझे लगता है कि टूट सकता है यहाँ पर, तो उसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ पर खरीदारी करने का मन कर सकते हैं। और एक चीज़ हमेशा कहूँगा, एक साथ सारे के सारे शेयर्स मत खरीद लेना। अगर आपको यहाँ पर 10 शेयर खरीदने हैं तो पहले सिर्फ 2 ही शेयर खरीदना और हर गिरावट पे 2-2 शेयर ऐड करते जाना। जैसे कि अगर आपको 10 शेयर खरीदने हैं और आपने 2200 रुपए के लेवल पर 2 शेयर खरीदे, फिर वेट करें, 2100 रुपए के ऊपर जाता है तो और 2 शेयर खरीदे, 2000 पर जाता है तो और 3 शेयर खरीद लीजिए। तो इस तरीके से आप हर गिरावट में अपनी क्वांटिटी को ऐड करते रहना, एक साथ सारे के सारे शेयर मत खरीदना। मार्केट अभी भी अनस्टेबल है, तेजी जो आई है वो शॉर्ट टर्म की तेजी मुझे लग रही है। अभी भी कोविड-19 के केस काफी ज्यादा बढ़ रहे हैं और इतनी जल्दी ये चीज खत्म होने वाली नहीं है, ऐसा मुझे लगता है। तो इसी साथ वीडियो को एंड करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर पहली बार अगर आप आए तो प्लीज सब्सक्राइब करो। और Bajaj Finance के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.